जी नमस्कार, मैं aiims delhi से रवि कुमार गुप्ता आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ, हार्दिक अभिनंदन करता हूँ आपके अपने skeleton nursing के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। आप सभी को नमस्कार, आप सभी को गुड मॉर्निंग। आज की जो क्लास में हम बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे, जिससे आपने देखा होगा थंबनेल के अकॉर्डिंग कि ये जो टॉपिक आपको पढ़ाया जाएगा, जो कैल्शियम के बारे में जो बताया जाएगा, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हाई हील टॉपिक्स के अंदर आता है। लगभग दो क्वेश्चन इस छोटे टॉपिक से आ सकते हैं, लगभग दो से तीन क्वेश्चंस इस छोटे टॉपिक से पूछे ही जाते हैं, ध्यान रखना इस चीज़ का। ऐसा कोई भी एग्जाम नहीं होता है जिसके ऊपर कैल्शियम का क्वेश्चन नहीं आए। आगे बात समझे तो इस छोटे से टॉपिक को अच्छे से पढ़ना, अच्छे से समझना, अच्छे से लिखना। आगे बात समझ में, कोई भी चीज़ समझ में नहीं आती तो बार-बार आप पूछ सकते हो, कमेंट करके पूछ सकते हो, हमारे सपोर्टिव नंबर्स पे आप कॉल कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो, वहाँ से भी आपकी जो आ, सारी डाउट्स हैं वो भी क्लियर किए जाएँगे। आगे बात समझ में, तो हमारी क्लास को आज स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आज हमारे skeleton nursing के प्लेटफॉर्म पे वन के मतलब एक हज़ार सब्सक्राइबर्स जो हैं वो पूरे हो चुके हैं। थैंक यू सो मच इतना प्यार देने के लिए आप सभी को। तो आज की जो क्लास हम स्टार्ट करने से पहले हम बात करेंगे कुछ मोटिवेशनल थॉट के साथ हम स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को। इतिहास लिखने के लिए किसी कलम की नहीं, हौसलों की ज़रूरत होती है। इतिहास लिखने के लिए किसी कलम की ज़रूरत नहीं होती है प्यारे बच्चों। हमेशा अपने हौसले बुलंद होने चाहिए, अपने संघर्ष जो है वो दृढ़, अपना जो विश्वास है वो अच्छा होना चाहिए, अपने ऊपर जो मोटिवेशन है, अपने ऊपर जो विश्वास है वो एकदम आदमी का क्या होना चाहिए बच्चों, दृढ़ होना चाहिए, एकदम कठिन होना चाहिए कि मैं इस काम को कर सकता हूँ। आगे बात समझ में, मुझे ये काम करना है। देखो मैं आपसे एक सिंपल बात कर देता हूँ, जिसने भी नर्सिंग कर ली है उसके पास कोई अदर ऑप्शन नहीं है प्राइवेट में जाने के अलावा, कि वो सोच रहा हो कि मैं कोई बिजनेस डाल लूँगा। देखो पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपये, बीस हज़ार रुपये प्राइवेट से ज़्यादा नहीं देते हैं। पंद्रह हज़ार बीस हज़ार की नौकरी आपको नहीं करनी है, आपको लाख रुपये महीने की नौकरी करनी है। AIIMS के अंदर लगना है, dsssb के अंदर लगना है, esic के अंदर लगना है। आपका एक ड्रीम जो है वो आपको फुलफिल करना है, लेकिन आपको उसके अंदर बने रहना पड़ेगा। किसी भी चीज़ के अंदर अगर लगातार बने रहते हो छः महीने साल भर, तो उस चीज़ के अंदर जो आपकी जीत है वो निश्चित हो जाती है। आगे बात समझ में, तो आपको किसी भी परिस्थिति में हारना नहीं है। एक बार नहीं, दो बार होगा, दूसरी बार नहीं, तीसरी बार होगा, लेकिन होगा ज़रूर। आगे बात समझ में, तो पढ़ते रहना है। संघर्ष का नाम ही जीवन है, जीवन का नाम ही संघर्ष है। चलिए आज की जो क्लास हमारी स्टार्ट होने से पहले हम मैं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट बातें करूँगा कि आपने कहीं ना कहीं कैल्शियम के बारे में जरूर पढ़ा होगा। आपको नॉर्मल क्वेश्चंस के बारे में हम बात करेंगे, इसके अंदर के साथ साथ जो कौन-कौन से क्वेश्चंस यहाँ से इंपॉर्टेंट बनते हैं मैं उसके बारे में भी आपको बताता चलूँगा। आगे बात समझ में, तो देखो।
Normal calcium का लेवल किसी किसी एग्जाम के अंदर पूछा जाता है, Hypocalcemia kya hota hain, hypercalcemia kya hota hain, बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं वो यहाँ से बनते हैं। कैसे कैसे बनते हैं मैं आपको वन बाय वन बताता हूँ, ठीक है। चलिए सबसे पहले एक हेडिंग डालेंगे। देखो एक चीज़ होती है कैल्शियम। आप सभी को पता है कि कैल्शियम क्या होता है। कैल्शियम क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों, कि सर कैल्शियम जो होता है वो हमारी बोन के लिए इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। कि सर ये कैल्शियम जो होता है वो बोन ग्रोथ के लिए इंपॉर्टेंट होता है। कि क्या काम करता है कि सर बोन की ग्रोथ को लिए इंपॉर्टेंट चीज़ मानी गई है। कि सर बोन के अंदर कितना कैल्शियम पाया जाता है कि सर 99% जो कैल्शियम होता है वो किसके अंदर होता है कि सर बोन के अंदर होता है। होता है नहीं होता? अगर आपसे कोई क्वेश्चन करता है कि सर नॉर्मल बोन, नॉर्मल जो कैल्शियम लेवल होता है वो कितना होता है, नॉर्मल जो कैल्शियम लेवल होता है वो कितना होता है, क्वेश्चन पूछा जाता है कि नॉर्मल कैल्शियम लेवल कितना होता है, तो आपको आंसर करना है कि नॉर्मल जो कैल्शियम लेवल होता है वो nine to ten point five M G per D L होता है। ये क्वेश्चन एकदम करेक्ट है, एनक्लेक्स बेस्ड क्वेश्चन है, aiims delhi जब पूछता है इसके बाहर आपको रेंज नहीं लिखनी है। मैंने जो आपको रेंज बताई है, देखो अलग-अलग क्वेश्चंस अलग-अलग वेरी करता है, लेकिन जो AIIMS मानता है वो एनक्लेक्स के क्वेश्चंस को मानता है। एनक्लेक्स में क्या आंसर दिया गया है उसके ऊपर मानता है। मैं उसी के पैटर्न पे aiims delhi जो पूछता रहता है, aiims delhi के अंदर जो अक्सर चीज़ें यूज होती हैं उसके अकॉर्डिंग ही मैं आपको आंसर बताऊंगा। आगे बात समझ में? तो अगर आपसे कोई नॉर्मल कैल्शियम लेवल पूछे तो आपको बताना है कि सर 9 से 10.5 M, M G per D L होता है। अगर आपसे कोई मिली ऑस्मोल के अंदर क्वेश्चन करता है तो आपको लिखना है कि सर two point two five to two point seven five milli osmole per litre होता है। कितना होता है मेरे प्यारे बच्चों कि सर 2.25 से लेके 2.715 क्या होता है, मिली ऑस्मोल पर लीटर होता है। आगे बात में ये दोनों वैल्यूज हैं जो आपसे पूछी जा सकती हैं मेन एग्जाम के अंदर। आगे बात समझ में चलिए अब क्वेश्चंस बनते हैं कि सर एक होता है Hypocalcemia, एक होता है कि सर Hypocalcemia होता है और एक होता है hypercalcemia होता है। कि सर एक होता है Hypocalcemia, आप सभी को इन चीजों के बारे में जरूर पता होगा कि सर Hypocalcemia kya hota hain और hypercalcemia kya hota hain. आगे बात में कि अगर मैं आपसे बात करूं कि सर नॉर्मल लेवल हमने बताया था कि सर 9 से 10.5 एम जी पर डी एल होता है। अगर मैं इसकी बात करूं कि सर अगर किसी बंदे का अगर आपने सीरम लेवल चेक करवाया, अगर किसी बंदे का आपने कैल्शियम लेवल जो है वो चेक करवाया तो कितना आपको देखने को मिलेगा प्यारे बच्चों कि अगर 9 एम जी पर डी एल से कम देखने को मिलता है, 9 एम जी पर डी एल, इस, इस साइन का जो मतलब है वो लेस देन है। अगर लेस देन 9 एम जी पर डी एल से कम देखने को मिलता है इसका मतलब क्या है कि सर उसको Hypocalcemia की कंडीशन है, ठीक है। अब मैं आपसे बात करूं कि सर hypercalcemia का मतलब क्या है कि सर अगर किसी की वैल्यू क्या है कि सर 10.5 एम जी पर डी एल से ज़्यादा देखने को मिलती है तो उसको कहते हैं hypercalcemia, उसको कहते हैं प्यारे बच्चों hypercalcemia कहते हैं। आगे बात सुन लें चीज़ें एकदम क्लियर कट आपको बताई जाएंगी, क्लियर क्लियर चीज़ें बताई जाएंगी ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन जो है वो नहीं हो। कितने भी क्वेश्चंस बन जाएं यहाँ से, जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं मैं आपको सारे करा दूंगा। आगे बात समझ में, तो आपको घबराना नहीं है, शांति से करना है, शांति से समझना है। Hypocalcemia के अंदर कौन-कौन सी कंडीशंस देखने को मिलती हैं, हाइपरकैल्शिया के अंदर कौन-कौन सी कंडीशंस देखने को मिलती है। अगर कैल्शियम लेवल ज़्यादा होता है तो क्या कंडीशन देखने को मिलती है, कैल्शियम लेवल कम होता है तो क्या कंडीशंस देखने को मिलती है। इसको समझने से पहले मैं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट जो बातें हैं, जो जहां से अक्सर क्वेश्चंस आते हैं, जो कौन सा हार्मोन जो है वो लीड करता है, पीटीएच हार्मोन का क्या काम होता है इधर, ठीक है, कैल्सीटोनिन का हार्मोन का क्या काम होता है, उन सब के बारे में मैं आपको बताता हूँ। देखो, कभी भी इस बात का ध्यान रखना, इस बात को गांठ बांध लेना प्यारे बच्चों, ये इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताने जा रहा हूं कि जैसे ही कैल्शियम बढ़ता है, कैल्शियम बॉडी के अंदर बढ़ता है तो क्या होता है बच्चों कि सर फास्फोरस, फास्फोरस क्या होता है, घट जाता है। ये एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती होते हैं। जैसे ही कैल्शियम बढ़ता है फास्फोरस कम होता है, फास्फोरस बढ़ता है बॉडी के अंदर तो कैल्शियम कम देखने को मिलता है। आगे बात समझ में, कभी भी इस इस क्वेश्चन को नहीं भूलना है। क्वेश्चन जो बनते हैं बच्चों वो यहीं से बनते हैं, क्वेश्चन जो बनते हैं वो यहीं से बनते हैं। कैसे कैसे क्वेश्चंस बनते हैं मैं आपको बताता हूं। सपोज that आपको एक टर्मिनोलॉजी दी जाती है, एक आपको कंडीशन दी जाती है कि आप एक नर्सिंग ऑफिसर हो, आप किसी कैल्शियम लेवल को असेस कर रहे हो, कि कैल्शियम लेवल को आप असेस कर रहे हो, किसी का फास्फोरस जो लेवल है वो क्या होगा कि सर अगर किसी बंदे का फास्फोरस लेवल बढ़ा हुआ है, अगर कोई क्वेश्चन आपसे पड़ता है कि अगर किसी बंदे का जो फास्फोरस लेवल है वो बढ़ा हुआ है, फास्फोरस क्या है बच्चों, इंक्रीज है, तो कैल्शियम लेवल कम होगा या ज़्यादा होगा? तो आपको हमेशा बताना है कि सर कम होगा। तो ये क्या होगा बच्चों कि सर आपको कैल्शियम लेवल जो है वो कम देखने को मिलेगा, डिक्रीज देखने को मिलेगा। क्या मेरी बात समझ में आ गई आप सभी को? एक लाइन में आंसर करना है, अगर एक बढ़ेगा तो एक घटेगा, दूसरा बढ़ेगा तो दूसरा घटेगा। आगे बात समझ में? बहुत बढ़िया। एक कंडीशन और बता देता हूं मैं आपको, आपने नाम सुना होगा, एक होता है कैल्सीटोनिन हार्मोन, एक होता है कैल्सीटोनिन हार्मोन होता है और एक होता है पीटीएच हार्मोन होता है, पैराथायरॉयड हार्मोन होता है। कैल्सीटोनिन का काम क्या होता है? कैल्सीटोनिन के अंदर कैल्शियम का नाम आ रहा है, कैल्सीटोनिन के अंदर कैल्शियम का नाम आ रहा है, तो ये क्या काम करेगा भैया कि calcium shift from blood to bone. ये बात जो मैंने आपको बताई है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है प्यारे बच्चों। ये क्या काम करेगा कि कैल्शियम को शिफ्ट करने का काम करता है ब्लड से ले जाके बोन के अंदर, मतलब ये बोन को मजबूत बनाने का काम करता है, बोन को मिनरलाइजेशन काम करता, मिनरलाइजेशन करने का काम करता है। ये क्या काम करेगा कि भैया बोन की ग्रोथ करेगा, कि भैया क्या करेगा कि सर बोन की ग्रोथ करने के लिए काम में आएगा। ये बहुत बढ़िया कि सर बोन को मिनरलाइजेशन करने में काम आता है। मिनरलाइजेशन का मतलब है कि उसको बनाने के लिए काम में आता है, ठीक है। और क्या काम करेगा कि भैया ओस्टियोब्लास्ट का काम करता है, ऑस्टियोब्लास्ट का काम करता है। अब ये दो वर्ड होते हैं, एक होता है ऑस्टियोक्लास्ट, एक होता है ऑस्टियोब्लास्ट। ऑस्टियोब्लास्ट को कैसे याद रखोगे कि B four banana, E B four banana, कि ये क्या काम करेगा कि बनाने का काम करेगा, बोन को बनाने का काम करेगा, बी फोर बनाना, इससे आप याद रख सकते हो। आगे बात समझ में। तो ये जो काम है मैंने आपको बताए हैं वो उनको एकदम रट लेना है, अपनी कॉपी के पन्ने के ऊपर ऊपर लिख लेना है ताकि आपको चीज़ें जो है वो ईजिली हो जाए। क्वेश्चंस यहीं से बनते हैं, ध्यान रखना इस चीज़ का। जितनी भी रामायण पढ़ाऊंगा लेकिन क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे कि कैल्सीटोनिन जो हार्मोन होता है बच्चों वो क्या काम करता है कि बोन को ग्रोथ करने का काम करता है, बोन को मिनरलाइजेशन करने का काम करता है, ऑस्टियोब्लास्ट का काम करता है, बोन को और कैल्शियम को क्या काम करता है, कैल्शियम को शिफ्ट करता है ब्लड से ले जाके बोन के अंदर। आगे बात समझ में, बहुत बढ़िया। एक हार्मोन होता है मेरे प्यारे लाल लालियों, एक हार्मोन होता है पीटीएच हार्मोन, एक हार्मोन होता है पीटीएच। पीटीएच का फुल फॉर्म होती है पैरा थायराइड हार्मोन। पैराथायरॉयड हार्मोन जो होता है वो पैराथायरॉयड ग्लैंड से सीक्रेट होता है, ये आप सभी को पता है। अब जो पैराथायरॉयड हार्मोन होता है ये अपोजिट काम करता है किसके, लिखेंगे यहाँ पे जस्ट अपोज टू कैल्सीटोनिन। कैसे काम करता है मेरे प्यारे बच्चों कि sir just oppose to calcitonin मतलब कैल्शियम क्या काम कर रहा था कि सर बोन की ग्रोथ करने के लिए काम में आ रहा था, लेकिन ये क्या करेगा, बोन को लॉस करने का काम करेगा, बोन को डीमिनरलाइजेशन करने का काम करेगा, ऑस्टियोक्लास्ट करने का काम करेगा। आगे बात समझ में, तो इसका काम क्या होता है मेरे ब-, प्यारे बच्चों बताएंगे फटाफट से कि ये क्या करता है, कैल्शियम को शिफ्ट करने का काम करता है। कैल्शियम शिफ्ट फ्रॉम, वो कहां से कर रहा था बच्चों कि ब्लड से बोन के अंदर ले जा रहा था, तो ये क्या काम करेगा, calcium shift from bone to blood. क्या काम करेगा कि भैया बोन से ब्लड तक ले जाने का काम कौन करता है कि ये बोन से खींच लेगा, बोन के अंदर से पैराथायरॉयड अगर हार्मोन बढ़ता है किसी भी बंदे के अंदर, किसी भी लेडीज के अंदर, किसी भी फीमेल के अंदर, किसी भी मेल के अंदर, अगर पैराथायरॉयड हार्मोन बढ़ता है तो वो ये क्या काम करता है, बोन को डीमिनरलाइजेशन करने का काम करता है, बोन को कमजोर बनाने का काम करता है। आगे बात समझ में, तो क्या काम करेगा भैया कि सर ऑस्टियोक्लास्ट का काम करता है। ऑस्टियोक्लास्ट का मतलब होता है सी फोर, सी फोर कट। कैसे याद रखोगे बच्चों कि C four cut, C four cut मतलब कि बोन को कट करने का काम करता है। इसका मतलब समझ लेना कि बोन को तोड़ने का काम करता है। तो ये कैस, कैसके लिए रेस्पॉन्सिबल होता है कि बोन लॉस के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है। और क्या काम करता है कि बोन को डीमिनरलाइजेशन करने का काम करता है।
डीमिनरलाइजेशन का काम करता है कौन सा? हमारा पीटीएच हार्मोन। क्या मेरी बात आपको समझ में आ गई है? मैंने आपको दो चीज़ें बताई हैं, एक तो होता है कैल्सिटोनिन होता है, एक होता है हमारा पीटीएच हार्मोन होता है। दोनों की बातें आपको समझनी है, दोनों अपोजिट काम करते हैं। आगे बात समझ में। और आपको फास्फोरस का भी पता लग गया है कि अगर फास्फोरस बढ़ता है तो कैल्शियम का लेवल कम होता है, और कैल्शियम बढ़ता है तो फास्फोरस का लेवल कम होता है। क्या मेरी बात समझ में आ गई है आप सभी को? चलें आगे की तरफ। बहुत बढ़िया। ये दोनों बातें अगर आपने समझ ली तो ये मान लेना कि आपके जो क्वेश्चंस होने वाले हैं वो एकदम करेक्ट होने वाले हैं। आगे बात समझ में। चलिए अब मैं आपसे वन बाई वन Hypocalcemia और Hypercalcemia के बारे में बात करूँगा। सबसे पहली प्यारी सी हेडिंग डालेंगे Hypocalcemia. सर Hypocalcemia kya hota hain? Hypocalcemia का मतलब आप सभी को पता है कि कैल्शियम का लेवल कम हो जाना क्या कहलाता है? Hypocalcemia कहलाता है। ठीक है, तो कैल्शियम का लेवल अगर कम होता है, कितने से कम होता है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, कि if calcium level less than nine M G per D L, less than nine M G per D L, तो क्या कहेंगे? Hypocalcemia कहेंगे। कहेंगे नहीं कहेंगे? कि सर बिल्कुल कहेंगे। बहुत बढ़िया। अगर मैं इसके पॉजिटिव फैक्टर्स की बात करता हूं कि सर इसके कॉजेस क्या हो सकते हैं, कि कैल्शियम के कम होने के क्या-क्या कारण हो सकते हैं। सिंपल सी बात है, लॉजिक आपको लगाना है, कॉमन सेंस की बात करनी है कि अगर किसी व्यक्ति, कोई व्यक्ति है जो कैल्शियम खाने में कम ले रहा है तो उसके अंदर कैल्शियम कम हो सकता है। कि एक व्यक्ति है जो क्या काम कर रहा है कि कैल्शियम तो पूरा ले रहा है, वो प्रॉपर दूध पी रहा है, कैल्शियम की टैबलेट्स खा रहा है, लेकिन उसका जो आ, कैल्शियम है वो एब्जॉर्ब नहीं हो रहा है, वो भी कंडीशन हो सकती है। या किसी कैल्शियम या किसी एक बंदा है जिससे वो कैल्शियम पूरा ले रहा है, एब्जॉर्प्शन भी हो रहा है, लेकिन उसका जो क्या कर रहा है, एब्जॉर्प्शन जो है बेटर नहीं हो पा रहा है, लॉस हो जा रहा है, ज़्यादा सिक्रीशंस हो रहे हैं, ज़्यादा क्या हो रहा है, एक्सक्रीशन हो रहा है कैल्शियम का। तो यही सारी कंडीशंस हैं Hypocalcemia के लिए। आगे बात समझ में, तो आपको मैं बताता हूँ कैसे कैसे यहाँ पे इंटर कॉजेस देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे first, inhibition, inhibition of calcium absorption, calcium absorption from GI tract. सारे के सारे जितने भी एब्जॉर्प्शन होते हैं वो कहाँ से होते हैं? हमारे जेजुनम वाले पार्ट से होते हैं। होते हैं नहीं होते हैं? और जेजुनम वाला पार्ट किसका पार्ट होता है कि हमारे गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट का पार्ट होता है। होता है या नहीं होता है? कि सर बिल्कुल होता है। कि सर इनिबिशन ऑफ, इनिबिशन का मतलब होता है रुक जाना, इनिबिशन का मतलब इनिबिट हो जाना कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन। अगर किसी बंदे का कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन नहीं हो रहा है तो उसके अंदर भी क्या देखने को मिल सकता है कि सर Hypocalcemia देखने को मिल सकता है। बहुत बढ़िया। अगर मैं दूसरी बात करूं कि लो इंटेक ऑफ calcium, कि low intake of calcium by oral और आईवी, कि भैया जो कैल्शियम है, जो पेशेंट है वो कैल्शियम उसको नहीं मिल पा रहा है, एडिक्वेट अमाउंट में लो इंटेक मिल रहा है, कि उसको जो एडिक्वेट है वो नहीं मिल पा रहा है, उसकी वजह से भी क्या हो सकता है कि Hypocalcemia हो सकता है। बहुत बढ़िया। कि अगर किसी को एंड स्टेज की किडनी डिजीज है, एंड स्टेज किडनी डिजीज अगर किसी को हो गई है तो उसके अंदर भी क्या देखने को मिलता है मेरे प्यारे बच्चों, कि सर उसके अंदर भी क्या देखने को मिलता है हमें, Hypocalcemia देखने को मिल सकता है। और कहाँ कहाँ देखने को मिल सकता है कि inadequate, inadequate intake of vitamin D. अब विटामिन डी का क्या रोल है, अब मुझे आप बताएँगे विटामिन डी का क्या रोल है। अगर किसी बच्चे को नहीं पता तो ये बात समझ लेना कि आपके लिए वीडियो जो है वो बहुत बेनिफिशियल होने वाली है, क्योंकि क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है कि विटामिन डी क्या रोल करता है भैया कैल्शियम के लिए। तो इस बात का ध्यान रखना कि विटामिन डी क्या करवाता है, जीआई ट्रैक्ट से एब्जॉर्ब करवाने का काम करता है। अगर किसी बंदे के अंदर विटामिन डी नहीं है, विटामिन डी नहीं है और कितना भी कैल्शियम खा ले उसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा, एब्जॉर्प्शन नहीं होगा। क्या मेरी बात समझ में आ गई? क्या मेरी बात आपको समझ में आई या नहीं आई? बहुत बढ़िया। देखो vitamin D is responsible for, इसे लिखेंगे vitamin D is responsible for, vitamin D is responsible for better calcium absorption from intestine. आप कितना भी कैल्शियम खा लेना मेरे प्यारे बच्चों, लेकिन आपका कैल्शियम जो है वो एब्जॉर्ब नहीं हो पाएगा अगर विटामिन डी आपने नहीं लिया है तो। आपने देखा होगा जब भी आपने कैल्शियम की गोली खाते हो तो उसके साथ साथ एक सॉल्ट और आता है विटामिन डी का। आपको देखना है, आप अगर कोई भी आपकी फैमिली में अगर कैल्शियम की टैबलेट्स खा रहा है तो उस पर जाके देखना, विटामिन डी नहीं है तो उसको फेंक देना, उसको डिस्कार्ड कर देना, दूसरी दवाई लेके आना जिसके अंदर कैल्शियम और विटामिन डी दोनों ही हैं। आगे बात समझ में? तभी तो कहते हैं कि धूप में बैठने से विटामिन डी मिलता है और जो बंदा धूप में बैठा बैठता है उसकी हड्डियाँ जो है वो मजबूत हो जाती हैं। आगे बात समझ में? चलिए, अगर मैं आपसे बात करूँ कि सर कौन सा और सिक्रेशंस देखने को मिल सकते हैं कि इंक्रीज।
Increase excretion of calcium, ऐसे लिख देंगे इंक्रीज कैल्शियम एक्सक्रीशन। अगर एक्सक्रीशन ज़्यादा हो रहा है, एक्सक्रीशन ज़्यादा हो रहा है तो उसके अंदर भी क्या देखने को मिलता है हमें, क्या देखने को मिलता है प्यारे बच्चों कि सर Hypocalcemia की कंडीशन देखने को मिलती है। अगर किसी बंदे को डायरिया है, डायरिया है तो उस कंडीशन के अंदर भी क्या देखने को मिल सकता है आपको, Hypocalcemia देखने को मिल सकता है, Hypocalcemia देखने को मिल सकता है। आगे बात समझ में, अगर मैं इसके इंटरवेंशंस की आपसे बात करूँ या साइन एंड सिम्टम्स की बात करें कि साइन एंड सिम्टम्स क्या-क्या होते हैं जब भी किसी पेशेंट के अंदर Hypocalcemia होता है, कैल्शियम का लेवल कम होता है, तो कौन-कौन से साइंस देखने को मिलते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली बात, अगर मैं आपसे सीवीएस सिस्टम की बात करता हूं कि सीवीएस सिस्टम पे हार्ट पे क्या इफेक्ट पड़ने वाला है, तो सबसे पहली बात कि इसके अंदर हार्ट रेट क्या हो जाती है बच्चों, कम हो जाती है, ठीक है। इसके अंदर जो हार्ट रेट कम हो गई, इसके अंदर हाइपोटेंशन, बीपी जो है वो कम हो जाता है, बीपी आपको कम देखने को मिलेगा। इसके अंदर आपको diminished, diminished peripheral pulse, diminished peripheral pulse का मतलब क्या है कि आप जब भी रेडियल आर्टरी को फील करोगे तो आपको यहाँ पे मंदी मंदी, इसका मतलब समझ रहे हो, लो लो आपको वीक, वीकनेस आपको देखने को मिलेगी। वीकनेस का मतलब कि वीक वीक पल्स आपको देखने को मिलेगी। दो तरह की पल्स होती हैं, एक होती है बाउंडिंग पल्स होती है, एक होती है बाउंडिंग पल्स होती है, एक होती है वीक पल्स होती है, वेरी पल्स इसको बोलते हैं। आगे बात समझ में, तो ये चीजें आपको देखने को मिलती हैं। आगे बात समझ में, बहुत बढ़िया। और क्या-क्या देखने को मिल सकता है मेरे प्यारे बच्चों, बताएँगे फटाफट से। कि एक तो आपको क्या देखने को मिला कि हार्ट रेट कम हो गई। आपने अगर किसी बंदे को देखा होगा जिसके अंदर कैल्शियम लेवल कम है तो उसके अंदर आपको हार्ट रेट कम देखने को मिलेगी, ब्लड प्रेशर कम देखने को मिलेगा, डिमिनिश्ड पेरिफेरल पल्स देखने को मिलेगी। ये सारी चीज़ें हार्ट के ऊपर इफेक्ट करती हैं। आगे बात समझ में, अगर मैं आपसे बात करूँ कि सर न्यूरो के अंदर कौन सी देखने को मिलती हैं, क्या न्यूरोमस्कुलर के अंदर क्या-क्या देखने को मिलेगा, तो आपको एंजाइटी पेशेंट को देखने को मिलेगी। उसके अंदर क्या होगी प्यारे बच्चों कि एंजाइटी होने लगेगी, सीजर्स आने लगेंगे, ठीक है, क्रैम्प्स हो जाएँगे, क्रैम्प्स आपको देखने को मिल सकते हैं, टिटेनी आपको देखने को मिल सकती है, and hyper active deep tendon reflex, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। ये जो मैंने लाइन लिखी है, अंडरलाइन जो करी है, deep tendon reflex, hyper active deep tendon reflex आपको देखने को मिलते हैं। टिटेनी आपको देखने को मिलती है, सीजर्स आपको देखने को मिलते हैं, क्रैम्प्स देखने को मिलते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात, आपको दो साइंस यहाँ पे पॉजिटिव देखने को मिलते हैं, कौन-कौन से हैं मैं आपको बता देता हूँ। एक तो आपको पॉजिटिव ट्रोसियस साइन देखने को मिलता है, ट्रोसियस, एक तो आपको पॉजिटिव ट्रॉसियस साइन देखने को मिलता है, दूसरा जो आपको साइन देखने को मिलता है वो चॉविस्टिक साइन देखने को मिलता है, पॉजिटिव चॉविस्टिक साइन आपको देखने को मिलता है। ये दोनों जो साइन है बच्चों इतनी बार एग्जाम के अंदर पूछे गए हैं कि इनकी कोई सीमा नहीं है। क्या मेरी बात समझ में आ गई है कि पॉजिटिव एक तो ट्रॉसियस साइन आपको देखने को मिलता है, पॉजिटिव चॉविस्टिक साइन आपको देखने को मिलता है। दोनों के दोनों साइंस बहुत इंपॉर्टेंट है। ट्रॉसियस साइन का मतलब क्या होता है मैं आपको समझाता हूँ। जैसे आपने किसी पेशेंट का जिसका जिसका जो कैल्शियम लेवल है वो कम है, जिसका ब्लड कैल्शियम लेवल जो है वो बच्चों कम है, अब उसका आप बीपी लेते हो, बीपी कब आपने बांधा तो उसका हाथ जो है अंदर की तरफ मूव आपको देखने को मिलेगा। उसका जो हाथ है बच्चों कैसा होगा, जब भी उसके अंदर इन्फ्लेट होगा तो उसका हाथ ऐसे मूव करेगा अंदर की साइड, इसका मतलब समझ लेना कि उसके अंदर कैल्शियम की कमी है। आगे बात समझ में। चॉविस्टिक साइन का मतलब क्या है कि जब भी आप यहाँ पे टैप करते हो, जब भी आप यहाँ पे टैप करते हो तो उसका मुंह ऐसा हो जाता है, ऐसे ऐसे उसका मुंह हो जाएगा, तो इसका मतलब समझ लेना कि उसको हाइपोकैल्शियम है। आगे बात समझ में। तो ये साइन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, हाइपोकैल्शियम के अंदर देखने को मिलते हैं। और कौन कौन सी चीज़ है, और कौन कौन सी चीज़ें मेरे प्यारे बच्चों की hyper active deep tendon reflex आपको देखने को मिलते हैं, एंजाइटी देखने को मिलती है, सीजर्स आपको देखने को मिलते हैं, सीजर्स वाला है, क्रैम्प्स वाला है, टिटेनी आपको देखने को मिल सकती है। ये जितनी भी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, मैंने आपको फालतू की रामायण यहाँ पे नहीं बता रहा हूँ क्योंकि फालतू की रामायण बहुत सारी पड़ी हुई है, लेकिन आपको जो ही चीज़ समझनी है जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आगे बात समझ में। चलिए और क्या क्या देखने को मिल सकता है कि इसके अंदर क्या होता है कि भैया increase gastric motility, increase gastric motility आपको देखने को मिल सकती है, या फिर हम कह सकते हैं कि हाइपर एक्टिव बॉवल साउंड्स आपको देखने को मिलते हैं। हाइपर एक्टिव, हाइपर एक्टिव का मतलब है कि अगर बॉवल साउंड हाइपर एक्टिव हो जाते हैं तो पेशेंट को क्या देखने को मिलता है, डायरिया देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है, जैसे ही गैस्ट्रिक मोर्टेलिटी बढ़ती है, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट बढ़ते हैं तो डायरिया शो करते हैं, पेशेंट को डायरिया हो जाएगा। जब भी कैल्शियम की कमी होती है तो पेशेंट को डायरिया होता है, और डायरिया जब भी होता है तो पेशेंट को कैल्शियम की कमी हो जाती है। दोनों ही बातें हैं जो एक दूसरे से लीड कर रही हैं। आगे बात समझ में, बहुत बढ़िया। और ईसीजी चेंजेस के बारे में क्वेश्चन आता है कि जब भी कैल्शियम का लेवल बढ़ता है तो ईसीजी के अंदर कौन-कौन से चेंजेस आपको देखने को मिलते हैं, इंपॉर्टेंट है। मैं आपको बता देता हूं कि आपको prolonged, prolonged ST and QT interval आपको देखने को मिलता है। Prolonged ST and QT interval आपको देखने को मिलता है। जो एसटी और पीटी, क्यूटी का जो नॉर्मल इंटरवल होता है उससे ज़्यादा देखने को मिलता है। क्वेश्चन कभी भी ऐसे पूछा जाता है कि हाइपोकैल्शियम के अंदर कौन-कौन सी चीज़ें ईसीजी चेंजेस आपको देखने को मिलते हैं। सबसे पहली बात आपको यही ढूंढना है कि एसटी और क्यूटी इंटरवल जो है वो प्रोलॉन्ग्ड हो जाता है। आगे बात समझ में, सिंपल सिंपल सी कहानी है Hypocalcemia के अंदर। चलिए अब मैं आपके इस इंटरवेंशंस के बारे में बताता हूँ कि नर्सिंग इंटरवेंशंस क्या होते हैं।
कि सर इंटरवेंशंस के बारे में कुछ बता दीजिए, इंटरवेंशंस क्या-क्या होने वाले हैं, कि आपको क्या करना है कि एडमिनिस्टर्ड कैल्शियम, एडमिनिस्टर क्या करना है हमें, कैल्शियम को एडमिनिस्टर करना है। कैल्शियम, कैल्शियम अगर उसको प्रिस्क्राइब करा हुआ है तो कैल्शियम ग्लूकोनेट हमें लगाना है ओरली, ओरली एंड आईवी, ठीक है। और क्या क्या करना है, when IV given to patient to check, अगर आप किसी को कैल्शियम ग्लूकोनेट दे रहे हो तो उसके अंदर आपको क्या-क्या चीज़ें करनी है कि अगर आपने किसी पेशेंट को कैल्शियम ग्लूकोनेट आईवी दिया है तो आईवी के अंदर आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहली बात कि आपने अगर किसी को आईवी कैल्शियम को दिया है तो क्या करना है, देखो चेक क्या करना है, check IV site for infiltration. और इन्फिल्ट्रेशन क्या होता है, इन्फिल्ट्रेशन का मतलब होता है कि आसपास के टिश्यूज़ के अंदर जो आप फ्लूइड दे रहे हो वो लीक हो जाना। आसपास के टिश्यूज़ के अंदर फ्लूइड लीक होता है तो इसका जो कार्डिनल साइन होता है इन्फिल्ट्रेशन को देखने का, वो क्या होता है, कूलनेस होती है मेरे प्यारे बच्चों। बहुत बार एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा गया है कि coolness is the cardinal sign of infiltration, कि इन्फिल्ट्रेशन के अंदर कूलनेस देखने को मिलता है और जहां भी कूलनेस होती है वहां इन्फिल्ट्रेशन होता है। फ्लेबाइटिस जहां भी होगा वहां पे आपको वार्मनेस देखने को मिलेगी, गर्म फील होता है। आगे बात समझ में, तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है मेरे प्यारे बच्चों कि सर एक तो आप जब भी कैल्शियम देते हो आईवी तो आपको इन्फिल्ट्रेशन का साइट चेक करनी होती है, ठीक है, एंड hypercalcemia, hypercalcemia को चेक करना है कि अगर Hypocalcemia, हाइपो आपने दे रखा है किसी बंदे को, आप किसी बंदे को Hypocalcemia है, ठीक है, आपने उसको कैल्शियम दिया और ज़्यादा दे दिया तो उसको हाइपर कैल्शियम वाली शिकायत हो सकती है, ठीक है। एंड ईसीजी चेंजेस, आपको ईसीजी चेंजेस में भी ध्यान देना है। आगे बात समझ में, आपको वाइटल्स पे भी ध्यान देना है एंड वाइटल साइंस, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। आगे बात समझ में, बहुत बढ़िया। दूसरे पॉइंट की बात करता हूँ, administered administered medicine to increase calcium level. भैया ऐसी मेडिसिन देनी है जो कैल्शियम लेवल को इंक्रीज करती है। बहुत बढ़िया। जैसे कि मैं आपसे बात करूं कि सर विटामिन डी देना होता है। विटामिन डी क्या होता है, रेस्पॉन्सिबल फॉर होता है कि बेटर एब्जॉर्प्शन के लिए होता है, जीआई ट्रैक्ट से एब्जॉर्ब, एब्जॉर्प्शन करने का काम करता है। एक होता है एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड।
जो एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड होता है ना मेरे प्यारे बच्चों, एल्यूमिनियम जो हाइड्रोक्साइड होता है ये क्या काम करता है, डिक्रीज फास्फोरस का काम करता है। जब डिक्रीज फास्फोरस हो जाएगा तो आपको पता है, आपको पता है कि कैल्शियम का लेवल क्या हो जाएगा, इंक्रीज होने के चांसेस होते हैं। क्या मेरी बात समझ में आ गई? एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड क्या करता है कि फास्फोरस के लेवल को कम कर देता है। आपको दो ही चीज़ों का ध्यान रखना है कि विटामिन डी आपको देना है और एल्यूमिनियम हाइड्रोक्लोराइड, हाइड्रो, हाइड्रोक्साइड आपको देना है। आगे बात समझ में कि एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड आपको देना है और, और क्या देना है, विटामिन डी आपको देना है। हाइड्रोक्साइड क्या काम करेगा कि कैल्शियम लेवल को बढ़ाने का काम करता है, फास्फोरस को कम करने का काम करता है। आगे बात समझ में, चलिए एक होता है टेक सीजर्स प्रिकॉशंस, कि अगर किसी बंदे को बहुत ज़्यादा कैल्शियम का लेवल कम हो चुका है तो उसके अंदर सीजर्स से प्रिकॉशंस आ सकते हैं, सीजर्स आ सकते हैं उसके अंदर, तो आपको उनके भी प्रिकॉशंस लेने होते हैं। अगर किसी बंदे को सीजर्स आते हैं तो आपको क्या करनी है, उसकी साइडलाइन पोजीशन देनी है। अगर पोजीशन नहीं दे पाते हो तो उसके साथ आसपास जो नुकीली चीज़ें हैं उनको हटाना है। आगे बस में बहुत बढ़िया। Move client carefully, move client carefully, carefully क्यों करना है कि and monitor carefully and monitor for signs of pathological fracture. सबसे ज़्यादा जब भी कैल्शियम का लेवल अल्टर्ड होता है या ज़्यादा होता है या कम होता है तो उसके अंदर क्या-क्या चांसेस होते हैं मेरे प्यारे बच्चों, पैथोलॉजिकल फ्रैक्चर होने के चांसेस होते हैं। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लाइन है कि पैथोलॉजिकल फ्रैक्चर किसके अंदर देखने को मिलता है, तो आपको बताना है सर Hypocalcemia के अंदर देखने को मिलता है। क्या मेरी बात समझ में आ गई आप सभी को? यहाँ तक की जो बातें हैं वो किसके बारे में थी बच्चों, Hypocalcemia के बारे में थी कि Hypercalcemia क्या-क्या चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं, क्या कॉजेज होते हैं, किस-किस चीज़ों के अंदर देखने को मिलता है। अब मैं आपसे Hypercalcemia की बात करता हूँ, लेकिन जैसा मैंने आपको लिखाया है वैसा ही सेम अपोजिट उसके अंदर देखने को मिलता है। चलो एक हेडिंग डालेंगे Hypercalcemia। यहाँ तक की बातें अगर समझ में आ गई हो तो प्लीज़ लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। देखो Hypercalcemia जो होता है ना, हाइपर जो कैल्शियमिया होता है, इसका मतलब क्या है कि अगर if calcium level, if calcium level more than 10.5 mg per DL से ज़्यादा होता है तो उसको बोलते हैं Hypercalcemia। क्या बोलते हैं? Hypercalcemia बोलते हैं। अगर मैं इसके पॉजिटिव की बात करूं कि सर इसके कॉजेस क्या होते हैं कि अगर कोई व्यक्ति ज़्यादा कैल्शियम ले रहा है, ज़्यादा एब्जॉर्प्शन हो रहा है, ठीक है, एक्सक्रीशन कम हो रहा है, ठीक है, ज़्यादा एब्जॉर्प्शन हो रहा है तो एक्सक्रीशन कम होगा, ऑब्वियस सी बात है। तो यही सारी चीज़ें हैं, घूम फिरा के वही चीज़ें आती हैं। <clears throat> तो लिखेंगे कैल्शियम एब्जॉर्प्शन इंक्रीज हो रहा है, कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन जो है बच्चों इंक्रीज हो गया कि sir oral intake Oral intake and IV calcium increase and also vitamin D भी इंक्रीज कर दिया आपने, आपने बहुत ज़्यादा उसको विटामिन डी दे दिया और बहुत ज़्यादा क्या दे दिया आपने, कैल्शियम दे दिया। इस कंडीशन के अंदर क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलती हैं, मैं आपको बेसिक चीज़ बताता हूँ। जब भी कैल्शियम को ज़्यादा खाता है, कैल्शियम लेवल ज़्यादा हो जाता है उसकी बॉडी के अंदर, तो उसकी चेहरा जो होता है, उसकी जो चमड़ी होती है वो कैसी हो जाती है, काली पड़ जाती है बच्चों। उसकी चमड़ी कैसी पड़ जाती है, काली पड़ जाती है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है आप सभी को? स्टोन बन सकते हैं उसके, ज़्यादा कैल्शियम लेने का भी खतरे हो सकते हैं, स्टोन फॉर्मेशन हो सकता है। स्टोन फॉर्मेशन किसका होता है, कैल्शियम ग्लूकोनेट के होते हैं। आगे बात समझ में। और कि सर एक डिक्रीज कैल्शियम एक्सक्रीशन, कैल्शियम का जो, अ, एक्सक्रीशन है वो डिक्रीज हो गया। आगे बात समझ में, बहुत बढ़िया। और क्या क्या हो सकता है, और क्या क्या हो सकता है प्यारे बच्चों, कि सर अगर यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है कि सर बोन का अगर इंक्रीज रिजॉर्प्शन ऑफ कैल्शियम, कि अगर कैल्शियम का जो बोन का रिजॉर्प्शन है कि बोन टूट टूट के कहाँ निकल रही है, कि हमारी बॉडी के अंदर आ रही है, हमारे ब्लड के अंदर आ रही है, तो उस कंडीशन के अंदर भी आपको क्या देखने को मिलता है, उस कंडीशन भी आपको क्या देखने को मिलता है, हाइपर कैल्शियमिया देखने को मिलता है। अगर बोन से निकल निकल के बाहर आ रहा है कैल्शियम, बोन का रिजॉर्प्शन हो रहा है, तो उस कंडीशन के अंदर भी आपको क्या देखने को मिल जाता है, हाइपर कैल्शियमिया देखने को मिल जाता है। आगे बात समझ में। अब मैं इसकी कुछ साइन सिम्टम्स की बात करता हूँ। साइन सिम्टम्स अगर सीबीएस की बात करूँ, मैंने आपको क्या बताया था, Hypocalcemia के अंदर हार्ट रेट कम हो रही थी, बीपी कम हो रहा था, डिमिनिश्ड पेरिफेरल पल्स हो रही थी। यहाँ पे जस्ट उल्टा होगा। तो यहाँ पे क्या होगा बच्चों कि सर हार्ट रेट इंक्रीज हो जाती है, बीपी क्या होता है, बीपी बढ़ जाता है, लेकिन बीपी इनिशियली बढ़ता है इनिशियली, लेकिन बीपी डिक्रीज होता है लेटर फेज के अंदर। आगे बात में बाउंडिंग पल्स आपको देखने को मिलेगी, या हम कह सकते हैं डिमिनिश्ड नहीं, फुल पेरिफेरल पल्सेस देखने को मिलती हैं। फुल पेरिफेरल पल्सेस आपको देखने को मिल सकती हैं। आपको अगर इन बातों का मतलब समझ में नहीं आ रहा है कि बाउंडिंग पल्स क्या होती है, वीक पल्स क्या होती है, फुल वॉल्यूम पल्स क्या होती है, तो मेरा फंडामेंटल के अंदर हमने लेक्चर ले रखा है पूरा वाइटल साइंस के ऊपर, वहाँ पे पल्स के बारे में इतना डिटेल में मैंने आपको पढ़ाया है कि आपने कहीं नहीं पढ़ा होगा वो। आगे बात समझ में, उसको जाके देखें, शायद मेरी तीसरी या चौथी क्लास के अंदर है, फंडामेंटल की प्लेलिस्ट में जाके देखें, आपको समझ में आ जाएगी कि भैया न्यूरो के अंदर, न्यूरो के अंदर कौन-कौन सी कंडीशंस आपको देखने को मिल जाती हैं। आपको क्या देखने को मिल सकता है, डिसओरिएंटेशन, डिसओरिएंटेशन देखने को मिलता है, लिथार्जी आपको देखने को मिल सकता है, बंदा कोमा में जा सकता है, प्रोफाउंड मसल वीकनेस और absent absent and diminished deep tendon reflex. आपको वहां पे कहाँ देखने को मिला था? मैंने आपको बताया था कि hyper active deep tendon reflex देखने को मिलते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको एब्सेंट होंगे या फिर डिमिनिश्ड आपको देखने को मिलेंगे। आगे बात इसमें बहुत बढ़िया। और, और आपको क्या-क्या देखने को मिलता है? अब हम जीआईटी की बात करते हैं तो जो मोर्टेलिटी है जीआईटी की, decrease mortality, decrease motility, decrease motility of, किसकी मोर्टेलिटी कम हो जाती है मेरे प्यारे बच्चों? Decrease motility of GI tract. वहां पे हाइपर एक्टिव हो रहे थे ना साउंड्स, यहाँ पे कैसे होंगे कि सर हाइपो एक्टिव आपको देखने को मिलते हैं, कि sir hypo active bowel sounds देखने को मिलेंगे। अब जब बॉवल साउंड्स हाइपो एक्टिव देखने को मिलते हैं तो यहाँ पे क्या हो जाता है कि भैया कॉन्स्टिपेशन देखने को मिलता है, कॉन्स्टिपेशन आपको देखने को मिल जाता है। जिस भी बंदे के अंदर कॉन्स्टिपेशन होता है उसका एकमात्र कारण हो सकता है, क्या हो सकता है मेरे प्यारे बच्चों, कि सर वहां पे क्या देखने को मिल सकता है, हाइपर कैल्शियमिया देखने को मिल सकता है। आगे बात समझ में, और इसके अंदर स्टोन फॉर्मेशन भी देखने को मिल सकती है, स्टोन फॉर्मेशन भी देखने को मिल सकता है, नोजिया हो सकता है, एब्डोमिनल डिस्टेंशन हो सकता है, ठीक है, एनोरेक्सिया हो सकता है। अब एनोरेक्सिया तो होगा ही, एनोरेक्सिया का मतलब होता है कि भूख का नहीं लगना, एनोरेक्सिया का मतलब होता है कि भूख का नहीं लगना। अब भूख कैसे लगेगी उसको बताओ, जब उसके अंदर कॉन्स्टिपेशन हो रखा है। कॉन्स्टिपेशन का मतलब है कि स्टूल जो है वो पास नहीं कर पा रहा है, enable to pass the stool. अब जब स्टूल उसके पेट में भरा हुआ है, इसके इंटेस्टाइन में भरा हुआ है, तो उसको भूख कैसे लगेगी? नहीं लगेगी ना, सिंपल सी बात है। अब इसके कुछ मैं इंटरवेंशंस के बारे में आपको बता देता हूँ कि इंटरवेंशंस हम क्या कर सकते हैं, क्या-क्या इसके इंटरवेंशंस हो सकते हैं। तो क्या करेंगे भैया कि एडमिनिस्टर करेंगे आइसोटोनिक सलाइन सॉल्यूशन।
as prescribed. क्या करेंगे कि उसको आइसोटोनिक सॉल्यूशंस देंगे ताकि उसका जो कैल्शियम लेवल है वो बाहर निकल सके। आगे बस चलिए, या फिर मेंटेन हो जाए। और, और क्या कर सकते हैं कि भैया उसका लिमिट इनटेक या लो इंटेक ऑफ कैल्शियम, अगर वो कैल्शियम की टैबलेट ले रहा है लगातार तो उसको कहना है कि भाई कैल्शियम की टैबलेट अब बंद कर दो, तुम्हें कैल्शियम का लेवल जो है वो बहुत ज़्यादा हो चुका है। डिसकंटिन्यू थियाजाइड डायरेटिक्स, कि भैया डिसकंटिन्यू द थियाजाइड डायरेटिक्स, इसका रोल है, मैं आपको बताता हूँ अभी। And start diuretics to enhance calcium excretion. देखो अब आपने ये थोड़ी सी बात आपको समझनी पड़ेगी, आपको ये थोड़ी सी बात आपको जो है वो समझनी पड़ेगी। कैसे कैसे समझनी है मैं आपको बताता हूँ। देखो आपने ये सुना होगा कि जब भी हम डायरेटिक्स देते हैं तो पॉलीयूरिया आप पेशेंट को देखने को मिलता है। पॉलीयूरिया का मतलब होता है कि उसके अंदर ज़्यादा यूरिन का देखने को मिलता है, नॉर्मल से ज़्यादा देखने को मिलता है, उसको बोलते हैं पॉलीयूरिया। लेकिन सर इसके अंदर थायाजाइड डायरेटिक्स को, अब इसके अंदर तो पहले ही कैल्शियम का लेवल ज़्यादा है, उसको निकालना है बाहर, तो इसके अंदर डिसकंटिन्यू क्यों करेंगे थायाजाइड डायरेटिक्स को? क्योंकि ये भी एक प्रकार क्या है, क्योंकि ये भी एक प्रकार के क्या है, डायरेटिक्स है। लेकिन भैया ये जो थायाजाइड डायरेटिक्स है, थियाजाइड डायरेटिक्स ये क्या काम करती है? ये करती है कैल्शियम रीएब्जॉर्प्शन का काम करती है या कैल्शियम के रिटेंशन का काम करती है, कैल्शियम को रोकने का काम करती है, कैल्शियम को रिटेंशन करने का काम करती है। तो इसीलिए हमें क्या करना है, इसको रोकना है, इसको क्या करना है, इसको डिसकंटिन्यू करना है। और नॉर्मल जो डायरेटिक्स होती हैं, लेसिक्स वगैरह होते हैं, फ्रूसेमाइड जो होता है, हम उसको चलाना पड़ता है ताकि कैल्शियम भी उसके साथ निकल जाए। ये एक इसके अंदर एक स्पेशलिटी होती है, इसके अंदर एक ये ऐसी पावर होती है कि कैल्शियम के कणों को क्या करती है, रोकने का काम करती है। आगे बात समझ में? तो कैल्शियम को रिटेंशन का काम कौन करता है, थायजाइड डायरेटिक्स करती है, इसीलिए इसको क्या करना है, हमें बंद कर देना है। तो यहाँ तक की जो बातें हैं वो कैल्शियम के ऊपर थी। कैल्शियम एक अच्छा टॉपिक है, आपको समझ में आया होगा I hope. अगर नहीं समझ में आया है तो प्लीज़ इसको वापस पढ़ें, वापस समझें। जो चीज़ें इंपॉर्टेंट थी मैंने आपको बताई हैं, इसके अंदर ज़्यादा कुछ नहीं है, ठीक है। आपको पढ़ना है, लिखना है और समझना है। इसके कुछ दो, दो तीन क्वेश्चंस हैं जो एनक्लेक्स बेस्ड हैं, मैं आपको बताता हूँ कैसे कैसे आपको क्वेश्चन का आंसर करना है। The nurse is assessing the, the nurse is assessing the client with the lactulose intolerance, the disorder of the suspected diagnosis with the hypocalcemia.
डिसऑर्डर क्या है? आपको किसी भी तरह पे कुछ नहीं जाना है, जितना लंबा क्वेश्चन होता है उतना ही ईजी होता है। आपको इसके अंदर बताया गया है कि एक बंदा है लैक्टोज इंटॉलरेंस का, लैक्टोज इंटॉलरेंस का एक बंदा है, क्या होता है कि disorder suspected with the hypocalcaemia है उसको, and which clinical manifestation would the nurse expect the note in the client. Client किस मैनिफेस्टेशन, किस साइन एंड सिम्टम्स को नोट करने के लिए आएगी, किस साइन एंड सिम्टम्स को नोट करेगी, तो Hypocalcemia के, Hypocalcemia के अंदर कौन-कौन से साइन एंड सिम्टम्स आपको देखने को मिलते हैं उसके बारे में पूछा गया है। तो बताएँगे फटाफट से। देखो ट्विस्टिंग आपको कहाँ देखने को मिलती है, मैंने आपको बताया था। हाइपर एक्टिव साउंड्स कहाँ होते हैं, मैंने आपको बताया था। नेगेटिव, सबसे पहली बात करते हैं कि sir hypo active bowel sound, भैया हाइपो एक्टिव नहीं होते हैं Hypocalcemia के अंदर, हाइपर एक्टिव डी क्या देखने को मिलते हैं, हाइपर एक्टिव साउंड्स देखने को मिलते हैं। मिलते हैं नहीं मिलते हैं कि सर बिल्कुल मिलते हैं। कि सर नेगेटिव नहीं होता, ये पॉजिटिव साइन देखने को मिलता है किसके अंदर, हमारे Hypocalcemia के अंदर, तो ये भी कन-, ये भी कंडीशन गलत हो गई। अब hypo active deep tendon reflex, Hypocalcemia के अंदर हाइपो नहीं मिलते सर, हाइपर मिलते हैं। क्या मिलते हैं, हाइपर मिलते हैं, तो ये भी क्वेश्चन गलत हो गया। बचा कौन सा, ट्विस्टिंग आपको देखने को मिलती है। Hypocalcemia के अंदर मैंने आपको बताया था कि ट्विस्टिंग देखने को मिलेगी, क्रैम्प्स आपको देखने को मिलते हैं, आपको सीजर्स देखने को मिलते हैं, आपके हार्ट पे सीबीएस की बात करूँ तो आपको हार्ट रेट जो है वो इंक्रीज देखने को मिलती है, और सॉरी हार्ट रेट कम, कम देखने को मिलती है, बीपी की भी कम देखने को मिलता है, डिमिनिश्ड या पेरिफेरल जो पल्स होती हैं वो वीक देखने को मिलती हैं। मिलती है नहीं मिलती हैं कि सर बिल्कुल मिलती हैं। और ये हमारा hyper active deep tendon reflex देखने को मिलता है, हाइपो नहीं मिलता है। नेगेटिव नहीं, प-, पॉजिटिव टॉसिस साइन देखने को मिलता है, चॉवेस्टिक साइन देखने को मिलता है। बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो की बात करते हैं। क्वेश्चन क्या कहता है कि the nurse is caring for the client with the Crohn's disease and who have the calcium level कितना है उसका, उसका जो calcium lavel है वो एट एम जी पर डी एल है, नॉर्मल से कम है, Hypocalcemia की कंडीशन है। तो which pattern would be the nurse match the electrocardiogram, मतलब कि ईसीजी के अंदर Hypocalcemia के अंदर क्या देखने को मिलेगा वो उसके बारे में पूछन, पूछा गया है। बताएँगे फटाफट से। या तो पी टी वेव देखने को मिलेगी, वाइडन टी वेव देखने को मिलेगी, प्रोलॉन्ग्ड क्यूटी इंटरवल देखने को मिलेगा, या प्रोलॉन्ग्ड एस टी इंटरवल देखने को मिलेगा। अब एट एम जी पर डी एल है तो यहाँ पे क्या हुआ बच्चों, Hypocalcemia की शिकायत आ गई है कि Hypocalcemia का बंदा है, और Hypocalcemia के अंदर मैंने आपको एक ही चीज बताई थी कि प्रोलॉन्ग्ड एस टी इंटरवल देखने को मिलता है, प्रोलॉन्ग्ड एस टी इंटरवल और प्रोलॉन्ग्ड क्यूटी इंटरवल देखने को आपको मिल जाता है। क्या मेरी बात आप तक पहुँच गई है बच्चों, समझ में आ गया है मैंने आपको क्या-क्या चीजें बताई हैं? यहाँ तक कि कहानी में किसी को कोई डाउट तो नहीं है बच्चों? यहाँ तक कि कहानी में किसी को कोई डाउट तो नहीं है? अरे भैया अगर आपको यहाँ पे देखना है कि सर हमने देखा कि सर <clears throat> मैंने आपको बताया था, ये रहा, देखो ईसीजी चेंजेस के अंदर क्या देखने को मिलता है कि prolonged prolonged S T and Q T interval आपको देखने को मिलता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर मैं आपसे कैल्शियम की हाइपर कैल्शियमिया की बात करूं कि सर हाइपर कैल्शियमिया के अंदर भी क्या देखने को मिला, तो हाइपर कैल्शियमिया के अंदर मैंने आपको लिखाया है, शायद नहीं लिखाया तो वापस लिख लेंगे यहाँ पे भी, ये भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि सर Hypocalcemia के अंदर अगर ईसीजी चेंजेस देखने को मिलते हैं तो क्या देखने को मिल सकता है बच्चों, यहाँ पे शॉर्ट एंड आपको देखने को मिलता है, short end S T segment, S T segment आपको शॉर्ट देखने को मिलता है। दूसरी बात यहाँ पे क्या देखने को मिलती है कि सर एस टी सेगमेंट देखने को मिल रहा है and wide and wide end आपको टी वेव देखने को मिलेगी। एस टी सेगमेंट तो आपको क्या देखने को मिलेगा, शॉर्ट एंड देखने को मिलेगा और वाइड आपको टी वेव देखने को मिलेगी। और इसके अंदर आपको हार्ट ब्लॉक की कंडीशन भी देखने को मिलती है, हार्ट ब्लॉक भी आपको देखने को मिल सकता है। क्या मेरी बात आप तक पहुंच गई है, समझ में आ गया है मेरे प्यारे बच्चों? यहाँ तक की जो कहानी है वो सिर्फ और सिर्फ किसके बारे में थी, हमारे कैल्शियम के रिगार्डिंग थी। कैल्शियम से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस टॉपिक को पढ़ के आपको ऐसा अच्छा फील होगा कि यहाँ से क्वेश्चंस कोई बाहर नहीं जाएगा। पूरी की पूरी कैल्शियम मैंने आपको बता दी है। आगे बात समझ में, थैंक यू सो मच। पढ़ते रहें, इसी प्रकार बढ़ते रहें और हमें सपोर्ट करते रहें ताकि हम आपके लिए अच्छे से अच्छा कंटेंट लेके आएँ। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे और अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे ताकि उन्हें भी इस चीज़ का मौका मिल सके। उन्हें भी देखो, ज्ञान जो है वो ज्ञान जो है वो बांटने से बढ़ता है। अगर आप किसी को ज्ञान नहीं बांटोगे तो आपका जो ज्ञान है वो स्थिर रह जाएगा, वो बढ़ेगा नहीं कभी भी। ठीक है, कभी भी लालच जो होती है या फिर हम कह सकते हैं कि सेल्फलेस जो सेल्फनेस जो होती है वो नहीं रखनी चाहिए आदमी को। आगे बात समझ में, ये नहीं होना चाहिए कि मैं ही मैं पढ़ लेता हूँ, किसी को क्या भेजना। आगे बात समझ में, तो इसे ऐसा नहीं करना है, ऐसा ऊपर वाला देखता है। अगर ऐसा आप करते हो तो आपकी जो सक्सेस है वो थोड़ी लेट हो जाती है। ठीक है, थैंक यू सो मच। पढ़ते रहें इसी प्रकार और बढ़ते रहें।